खरगोन जिले के गोगाओं में महम्मत पूर रोड इस्थित हाजी कालोनियों के रहवासी पंचाय द्वारा दी जाने वाली सुधाओं से वंची थे रहवासी उन्हें बताये कि हाजी कालोनिय में लगभग सो परिवार निवास रथे हर चुनाओं के समय बिजली पानी और सड़क बनाये जाने का असवसन दिया जाता है लेकिन आज तक कारी नहीं करवाया गया वही मार्ग कच्चे होने के कारण बरसात के समय जगा जए गड़े तालाब नुमा इस्तिति में बन गए है वही गर्मियों के मोसम में धूल से परिसान होते रहते हैं अभी बरसात का समय चल रहा है जगा जए गड़ों में पानी भरा हुआ है आने जाने के लिए परिसानिये होती है इसकुल जाने वाले बच्चे को भी गठीनाईयों का सामना करना पड़ता है हमारा रोज का काम हो गया है हम मजबूर हैं कोई भी विवाग हमारी फर्यात को सुनने को तयार नहीं गतवर्स हमने जिला कलेक्टर को भी समस्या सा उगट कर रहा था लेकिन कोई जिला करन आज तक नहीं हुआ है गुगाउन से एक बाल हकीम की रिपोर्ट पहरी जाने को तकलीब होती है वर गढ़े नेताओं से भी सिवाए आस्वसन के कुछ नहीं मिलता है और ये और पुछले की समस्या है थोड़ी थी यहाँ पे और लगबद दो सो मकान हैं इस कालोंी में और बीस सालों से इसी है बारिष में रोड़ की गड़़ों की प्राबलम और घर्मी में दोल उड़ती है और हापस में धिगड़े होतर रज़ देशानी है याप बारिष में आप अपी जो देख रहे हैं पानी गड़े ये पूरी कालोने में इस तरीके दे भरा हो रहता है बच्चों की इसकुल में जाने में तकलीप पढ़ती है बहुत पढ़ती है और हर आजमी पढ़ती है और हम से कम 30 साल से यहां पर रह रहे हैं plugins किसी के कोई काम होने वाला नहीं है अबना पंचायद वाले करते हैं ना कोई ने सालोग कोई खाम सुनने सुस्त तेयार है। इस पार जाओ भी तो आश्वासन दे रहते हैं, काम आप कुछ होता नहीं है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा कैनल SW24 News, हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे कैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें।